राधे राधे दोस्तों, कैसे आप सब? I hope आप सभी ठीक होंगे। आज मैं आप सभी के साथ शेयर करूंगी जन्माष्टमी स्पेशल पंजीरी की रेसिपी। तो आज हम बनाएंगे धनिए की पंजीरी, जिसको बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। तो इसके लिए हमें यहाँ पर एक कटोरी धनिया लेना है, साबुत वाला हमें यहाँ पर धनिया लेना है। अगर आपके पास साबुत नहीं है, पिसा हुआ है, तो आप वो भी ले सकते हैं। तो अब हमें यहाँ पर धनिए को अच्छे से साफ़ कर लेना है। उसके बाद हमें एक पैन लेना है और धीमी धीमी आंच पर हमें यहाँ पर इसको ड्राई रोस्ट कर लेना है। तो इस तरीके से धीमी धीमी आंच पर एक मिनट के लिए हमें यहाँ पर इसको रोस्ट कर लेना है। इससे क्या होगा कि जो हमारे धनिए की पंजीरी बन कर के तैयार होगी वो बहुत ही टेस्टी बनेगी और साथ ही साथ ये लंबे समय तक ख़राब नहीं होगा। जो धनिए के अंदर हल्की सी नमी रहती है वो दूर हो जाती है। तो हल्का सा हमने इसको भून लिया है। अब हमें यहाँ पर इसको एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर देना है। इसको हमें हल्का सा ठंडा होने देना है। जब तक ये ठंडा हो रहा है तब तक हमें यहाँ पर आगे की तैयारी कर लेनी है। तो वापस हमें पैन को चढ़ा देना है और हमें यहाँ पर लेने हैं एक कटोरी मखाने। तो एक चम्मच देसी घी डाल करके हमें इसको अच्छे से भून लेना है, जब तक भूनना है जब तक कि ये क्रिस्पी ना हो जाए। तो यहाँ पर हमें कुछ ड्राई फ्रूट्स डालने हैं। अगर आप बिना ड्राई फ्रूट्स के बनाना चाहते हैं, सिंपल बनाना चाहते हैं, तो सिंपल भी आप इसको बना सकते हैं। ड्राई फ्रूट्स डालने से जो पंजीरी का टेस्ट है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने मखाने को अच्छे से भून लिया है और अब हमें यहाँ पर इसको एक बर्तन में निकाल करके रख लेना है। अब वापस से हमें एक पैन लेना है और एक चम्मच देसी घी डालेंगे और अब हमें यहाँ पर लेनी है किशमिश। तो मैंने यहाँ पर दो चम्मच के करीब किशमिश ली है और इसको हमें अच्छे से रोस्ट कर लेना है इस तरीके से। तो किशमिश को हमने अच्छे से भून लिया है। किशमिश को अलग से हमें एक बर्तन में निकाल करके रख लेना है। अब हमें यहाँ पर वापस से एक चम्मच घी डालना है और हमें यहाँ पर लेने हैं कुछ बादाम। तो मैंने यहाँ पर ज़्यादा बादाम नहीं लिए हैं, चार से पाँच मैंने यहाँ पर बादाम लिए हैं। इनको भी अच्छे से हमें रोस्ट कर लेना है। आप चाहें तो यहाँ पर काजू भी डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर काजू नहीं डाले हैं क्योंकि जो है काजू की तासीर बहुत गर्म होती है और बादाम भी मैंने यहाँ पर कम क्वांटिटी में लिए हैं। आप यहाँ पर मखाने की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। मखाने जो होते हैं तासीर के लिए वो बहुत ही ठंडे होते हैं। तो यहाँ पर बादाम को अच्छे से हमें भून लेना है और यहाँ पर मैंने बादाम को अच्छे से भून लिया है। अब इसको भी हमें एक बर्तन में निकाल करके रख लेना है।
और धनिया भी हमारा जो है ठंडा हो चुका है। अब हमें यहाँ पर लेना है ग्राइंडिंग जार और ग्राइंडिंग जार में धनिया को डाल करके अच्छे से हमें इसको बारीक पीस करके तैयार कर लेना है। तो दरदरा हमें यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं पीसना है, बिल्कुल फाइन सा पाउडर हमें यहाँ पर बना करके तैयार कर लेना है। तो यहाँ पर अच्छे से हमने धनिया को पीस करके तैयार कर लिया है। आप देख सकते हैं बिल्कुल बारीक हमने यहाँ पर इसको पीसा है। अब हमें यहाँ पर लेना है एक बड़ा बर्तन जिसमें भी आपको धनिया की पंजीरी बनानी है। तो इसके लिए हमें यहाँ पर इसको एक बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेना है और इसको अभी हमें साइड में रख देना है। अब हमें यहाँ पर लेने हैं मखाने और बादाम। इनको हमें बारीक पीस करके तैयार कर लेना है। थोड़ा सा मैंने यहाँ पर लिया है नारियल। तो मैंने यहाँ पर घर का लिया है। अगर आप चाहें तो यहाँ पर बाज़ार का जो डेसिकेटेड कोकोनट पाउडर आता है वो भी आप यहाँ पर ले सकते हैं। एक मैंने यहाँ पर डाल दिया इलायची, इससे टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। अब सभी को अच्छे से हमें ब्लेंड कर लेना है। तो आप चाहें तो यहाँ पर बारीक भी पीस सकते हैं या फिर आप इसको दरदरा भी पीस करके तैयार कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर बिल्कुल फ़ाइन पीस लिया है। अब इसको हमें साइडों से अच्छे से छुटा लेना है इस तरीके से। और अब हमें यहाँ पर धनिए वाले पाउडर में किशमिश को डाल देना है और बादाम और जो मखाने को हमने यहाँ पर पीस करके रखा है उसको भी यहाँ पर हमें डाल देना है। और अब हमें वापस से लेना है ग्राइंडिंग जार और हमें यहाँ पर जो है चीनी को पीस करके तैयार कर लेना है। तो यहाँ पर चीनी आप कम ही डालें, ज़्यादा आपको यहाँ पर चीनी नहीं डालनी है। इस प्रसाद के अंदर जो चीनी का टेस्ट है वो हल्का ही अच्छा लगता है। और हमने यहाँ पर किशमिश भी डाली है। तो चीनी आप यहाँ पर वैसे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर तीन से चार चम्मच के करीब चीनी ली है और इसको भी हमें यहाँ पर बिल्कुल बारीक पीस करके तैयार कर लेना है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, बिल्कुल फाइन पाउडर हमने पीस करके तैयार कर लिया है। अब पिसी हुई चीनी को भी हमें ट्रांसफ़र कर देना है बाउल के अंदर और इसको अच्छे से हमें मिक्स कर देना है। तो फ्रेंड्स, मुझे यहाँ पर तीन से चार चम्मच चीनी भी ज़्यादा लग रही थी तो मैंने यहाँ पर एक चम्मच के करीब चीनी के पाउडर को बचा लिया है। अब हमें चीनी को अच्छे से मिक्स कर देना है इस तरीके से धनिए के अंदर। और फ्रेंड्स, हमारा जो प्रसाद है बन कर के तैयार है। तो इस जन्माष्टमी पर आप धनिए की इस तरीके से पंजीरी बना करके तैयार कर सकते हैं। ज़्यादा टाइम नहीं लगता इसको बनाने में और इस तरीके से बहुत ही टेस्टी हमारा प्रसाद बन करके तैयार होता है। तो यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर दिया है और लास्ट में हमें यहाँ पर लेनी है तुलसी। तो हमें यहाँ पर कुछ तुलसी के पत्ते डाल देने हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आज की रेसिपी आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे फेसबुक पेज को फॉलो ज़रूर करें। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।